Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक reaction Lawrence Bishnoi versus Salman Khan पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट, इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
आज फिर हमने रिक्वेस्ट की है नाज़िया इलाही खान से, क्योंकि आज से दो दिन पहले हमने एक प्रोग्राम किया लॉरेंस बिश्नोई के हवाले से, जिसमें नाज़िया इलाही खान ने अपनी ओपिनियन दी। और मेरे ख्याल से, मैं अपने चैनल की बात कर रहा हूं, अब तक का रिकॉर्ड बना, नो डाउट मेरे व्यूज एक एक वीडियो पे मिलियन, दो मिलियन, तीन मिलियन, चार मिलियन, पांच मिलियन, छह भी आए हैं, सात भी आए होंगे, लेकिन जो नाज़िया इलाही खान के साथ रिसेंटली हमारी वीडियो हुई है, सिर्फ पांच लाख व्यूज थे, बट चौबीस पच्चीस हजार लाइक्स और तकरीबन छह से सात हजार कमेंट्स बॉक्स में लोगों ने कमेंट किए थे और बहुत से लोगों ने अपनी ओपिनियन दी लॉरेंस बिश्नोई के हवाले से। आज कुछ सख्त सवालात नाज़िया इलाही खान से करेंगे। हमने मुख्तलिफ वीडियोस के कमेंट बॉक्स में देखा कि लॉरेंस बिश्नोई को कंपेयर किया जा रहा है या थोड़ा बताया जा रहा है कि ये आज के दौर के भगत सिंह। एक साइड पे कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि लॉरेंस बिश्नोई जो भी है, है तो क्रिमिनल है, मतलब क्राइम किया है, गवर्नमेंट की जो मतलब कह लें इख्तियारात हैं, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो जिम्मेदारी है, वो अपने हाथ में, कानून को अपने हाथ में लिया, वो क्राइम है। और लेकिन 80% 90% लोग ये कह रहे हैं कि भाई उसने अपने समाज के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने मजहब के लिए की प्रोटेक्शन के लिए जो भी वो काम कर रहा है वो अपनी जगह पे ठीक है। भगत सिंह की जो एग्जाम्पल दी जा रही है या कंपेयर किया जा रहा है, क्या ये बेहतर है? और सख्त सवाल नाज़िया जी से पहले ये होगा कि मुझे बताएं, आप लॉरेंस बिश्नोई को एक मुस्लिम गर्ल हैं, ठीक है, इंडियन है, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई को सपोर्ट कर रही हैं, क्या आप लॉरेंस बिश्नोई को ये कह रही हैं कि वो जो कर रहा है ठीक कर रहा है? उसके ऊपर नाज़िया इलाही खान की क्या ओपिनियन होगी ये जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़िया जी।
वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय जगन्नाथ।
आ, इस इधर से भी याद आया जो आपने भी बोला जय जगन्नाथ, इसके ऊपर भी बहुत से लोगों ने कमेंट किया है कि भाई आप ये बात करके सब भारतीयों का, सब इंडिया वालों का दिल जीत लेती हैं। और इसके अलावा भी मैं ये समझता हूँ आपकी बातें ऐसी होती हैं, या तो आप पब्लिक को बड़े गहरे तरीके से जानती हैं, आपको पता है कि उन्हें पता नहीं, मतलब उनकी रग रग से आप वाकिफ हैं कि जो आप बात करती हैं लोग नीचे 80%, 90%, 95% उसे अप्रिशिएट करते हैं। अब उसकी क्या रीजन है? आप पब्लिक इंटरेक्शन आपका ज्यादा रहता है, आप पब्लिक की सोच या जो उनकी ख्वाहिश है, जो उनके दिल की बात है वो आपकी जुबान पे रहती है, जिसकी वजह से लोग पसंद करते हैं, ये आप बताएंगी। लेकिन पहला ही सवाल ये है, आप खुद एक कानून की तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट हैं, और कानून के ऊपर ही आप, मतलब आप एक लॉयर हैं और कानून की तहफ़्फ़ुज़ मुहाफिज हैं, आप लॉरेंस बिश्नोई को डिफेंड करती हैं तो क्यों करती हैं? ये मेरा पहला सवाल है। मैं इसके आगे आपसे मजीद भी क्वेश्चन करूंगा।
देखिए, मेरी नजर में जो जो क्रिमिनल है वो क्रिमिनल ही रहेगा।
ठीक है।
मेरी नजर में मैं क्रिमिनल को ये छो ये बोल करके कि वो बहुत बड़ा भगवान राम का भक्त है इसलिए उसको आ, मतलब रेमिशन ग्राउंड पर छोड़ दो या उसको आ, बिल्कुल बाइज्जत बरी कर दो, ये ये कोर्ट का काम है, ये जजेस का काम होता है, ये मेरा काम नहीं होता है, ठीक है। और मैं तो अपने प्रोफेशन में इतनी ज्यादा रूल एंड रेगुलेशन वाली हूं कि मैं कभी भी रेप के अक्यूज का केस नहीं लेती हूँ, बिल्कुल नहीं लेती हूँ। मैं फ्री में डोमेस्टिक वायलेंस का केस ले लेती हूँ विक्टिम का। रेप की जो विक्टिमाइज्ड होती है मैं फ्री में उसके मैटर्स देख लेती हूँ, लेकिन बल, बलात्कार जो करता है उसके केसेस नहीं लेती, ठीक है।
जबरदस्त। हाँ, उसका केस आप नहीं लेते।
अब बात आती है कि कोर्ट के अंदर व्यक्ति कुछ और होता है और कोर्ट के बाहर व्यक्ति कुछ और होता है, क्योंकि वो उसकी अपनी और पर्सनल भावनाएं होती हैं। किसी को भी हम अच्छा या बुरा बोलने से पहले उसके व्यक्तिगत मामले में और उसके व्यक्तिगत जीवन में झांक करके देखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। मुझे लगता है कि जो लोग लॉरेंस बिश्नोई को गैंगस्टर बोल रहे हैं, जो लोग लॉरेंस बिश्नोई को बहुत बुरा बोल रहे हैं, बहुत खराब बोल रहे हैं, उनको एक बार बिश्नोई समाज के बारे में सुनने और समझने की बहुत जरूरत है।
ठीक है।
अभी मैं महाराष्ट्र एयरपोर्ट से, बॉम्बे के इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मैं आ रही थी और एक बुक के, एक बहुत पुरानी ऐतिहासिक बुक, बुक किताब की एक स्टोर थी और उसमें से मैंने ये किताब उठाई।
जबरदस्त।
ठीक, संस्कृत में लिखा हुआ है, बड़ी मुश्किल से मैंने हाँ, बड़ी मुश्किल से मैंने ट्रांसलेट किया है, बिश्नोई समाज की कहानी।
हाँ, मुझे समझ नहीं आया।
मैंने उसको उठाया और पूरे फ्लाइट पर मैं उसको पढ़ती रही, काफी लंबी फ्लाइट थी मेरी। 1730 में हम सबसे पहले जाएंगे और बिश्नोई समाज को बहुत गौर से सुनना है सबको, बिश्नोई समाज को पहले हमको समझना पड़ेगा और तब लॉरेंस बिश्नोई पर कोई जजमेंटल स्टेटमेंट पास करना या ना करना ये ये देखने वाले और सुनने वाले की ऊपर है।
ठीक है।
बिश्नोई समाज की का एक खेजड़ी पेड़, 1730 की कहानी है, सच्ची कहानी है जो राजस्थान में आ, हुई थी। 1730 में एक राजा को लकड़ियों की कुछ जरूरत थी राजस्थान में, और वो उस राजे ने राजा ने अपने लोगों से कहा कि लकड़ियां कम पड़ गई हैं और लकड़ियां लेकर के आओ। और राजस्थान जैसे जगह जहां पर पानी नहीं होता था, जहां पर पूरा बालू होता था, पूरा रेगिस्तान होता था, वहां पर एक खेजड़ी का पेड़ था और उस खेजड़ी के पेड़ को राजा के लोग चले गए काटने के लिए। जैसे ही अमृता देवी जो खेजड़ी के पेड़ की पूजा किया करती थी, जो उसको पवित्र मानती थी, वो पूरा गांव खेजड़ी के पेड़ का, बिश्नोई समाज उस खेजड़ी के पेड़ का पूजा किया करता था और चारों तरफ सिर्फ बालू और, और रेगिस्तान हुआ करता था, पर वो खेजड़ी का पेड़ लहरा लहलहा रहा होता था।
जब राजा के लोग उस खेजड़ी के पेड़ को काटने के लिए गए तो बिश्नोई समाज के तीन सौ तिरसठ लोगों का गला कट गया, लेकिन अमृता देवी ने वो खेजड़ी का पेड़ काटने नहीं दिया। बिश्नोई समाज जिस चीज को पूजनीय मानता है, बिश्नोई समाज जिस चीज की पूजा करता है, बिश्नोई समाज जिस चीज को आदरणीय मानता है, बिश्नोई समाज जिस चीज को प्रिय मानता है, बिश्नोई समाज जिस चीज को सर्वप्रिय और सर्वप्रथम और माथे पर रखता है, उसको वो कटने नहीं देता, उसको वो कटने नहीं देता। अब बात आती है कि हमारे समाज में कुछ ऐसे मजहब वाले लोग हैं जो छोटी-छोटी बात पर इंसान का गला काट देते हैं, जो जश्न और खुशी और त्योहार मनाने के लिए जानवर काट देते हैं। पर बिश्नोई समाज के जो गुरु हुआ करते थे वो पत्तों को भी बहुत प्यार से उसमें पानी दिया करते थे, सुबह की ओस को ना नर्म हाथ से उसको पोछा करते थे, फूल को तोड़ने से पहले पहले उससे बातें किया करते थे बिश्नोई समाज के लोग। उस फूल को तोड़ने से पहले ये समझाते थे फूल को कि तुम मुरझा जाओगे इसलिए हम तुमको तोड़ रहे हैं। बिश्नोई समाज के जो गुरु हुआ करते थे वो पानी से, पत्तों से, जानवर से बहुत मोहब्बत किया करते थे। बिश्नोई समाज की महिलाएं काले हिरन को अपनी छाती का दूध पिलाया करती थी, जो बच्चों को पिलाया जाता है, जो माँ नौ महीना पेट में रख करके बच्चा जमती है उसको अपनी छाती का दूध पिलाती है। और बिश्नोई समाज की महिलाएं हिरन को और काले हिरन को पूजती भी थी और उनके बच्चों को, हिरन के छोटे-छोटे बच्चों को अपनी छाती का दूध पिलाती थी। अब आप बताओ,
नाज़िया जी, इधर एक क्वेश्चन मैं करना चाहूंगा, मतलब ये मेरे माइंड में क्वेश्चन आया, देखने वालों में से भी कुछ लोगों के माइंड में शायद आया हो। एक साइड पे आपने ये बोला कि भाई ये जो बिश्नोई समाज है बहुत, यानी जो आपने बातें की उसका मतलब ये है कि बहुत रहम दिल, बहुत नरम दिल है, जो जानवरों से बहुत मोहब्बत करते हैं, जो पत्तों से, पौधों से बहुत मोहब्बत करते हैं। दूसरी साइड पे उसी समाज के, उसी मतलब जो कम्युनिटी है बिश्नोई कम्युनिटी, उसमें एक ऐसी पर्सनैलिटी सामने पैदा होके सामने आ रही है कि जो कि जिसके मुताबिक, मतलब खबरों के मुताबिक कि सिद्धू मूसेवाला, इधर उधर जितने भी नाम है उसे उड़ा दिया, उसे उड़ा दिया। यानी एक साइड पे पत्तों को भी बहुत एहतराम, रिस्पेक्ट दी जाती है, जानवर को भी बहुत रिस्पेक्ट दी जाती है, दूसरी साइड पे अगर देखा जाए तो ऐसे कैसे पॉसिबल है कि उसी कम्युनिटी का इंसान किसी की जान ले सकता है? तो इसके ऊपर थोड़ा सा आपको नहीं लगता कि वो, जी ये क्वेश्चन, जी
उसके पत्ते, अब वो कहानी भी खोलती हूँ मैं, अब वो कहानी भी खोलती हूँ।
ठीक है,
लॉरेंस बिश्नोई कुछ लोगों की नजरों में हीरो है, कुछ लोगों की नजर में, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नए ईरा का के भगत सिंह है। मैं नहीं मानती।
ठीक है,
भगत सिंह पूजनीय है, भगत सिंह आइडियल है, भगत सिंह के चरणों पर हम फूल चढ़ाते हैं। और मेरी नजरों में, मेरे, मेरे हिसाब से, अकॉर्डिंग टू my perception, हम जिनके चरणों पर फूल चढ़ाते हैं, हम जिनको पूजते हैं, हम उसकी तुलना किसी से नहीं कर सकते हैं। ठीक है।
ठीक है,
कुछ लोगों की नजर में वो गैंगस्टर है, लेकिन 3 अक्टूबर 1996 निहाल चंद बिश्नोई जो बीकानेर के रहने वाले थे, एक अंधेरी रात को उनको पता चला कि गोली चलने की आवाज आ रही है और वो दौड़े भागे अपने लोगों को लेकर के जाते हैं और उनको बिल्कुल समझ में आ जाता है कि जरूर कोई ना कोई शिकारी आया है और काले हिरन को मारने आया है।
हम्म।
काले हिरन के एक बच्चे को बचाने के लिए निहाल चंद बिश्नोई पूरे लहू लिहान हो जाते हैं और छातियों पर गोलियां लेते हैं शिकारियों के छातियों पर, और कुछ ही लम्हे के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। पर उस घटना को देख करके जो शिकारी आते हैं वो वापस नंगे पैर दौड़ते हैं अपनी जीप में रिटर्न। 1996 के आखिरी में निहाल चंद बिश्नोई के परिवार को सूर्य चक्र का चक्र से नवाजा भी गया, जो भा, भारत की सरकार ने नवाजा था।
जी।
निहाल चंद बिश्नोई हालांकि आर्मी से रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं थे, लेकिन जिस हिसाब से उन्होंने काले हिरन और हिरन के बच्चों की जान बचाई थी वो एक बहुत ही सराहनीय बात थी और भारत की सरकार को ऐसा लगा कि सूर्य चक्र से निहाल चंद बिश्नोई को बिल्कुल ही नवाजना चाहिए और भारत की सरकार ने नवाजा। अब आती है एंट्री लॉरेंस बिश्नोई की। 1998, क्योंकि मैंने आपको दो दिन पहले ही बताया था कि उन्नीस सौ तिरानवे की पैदाइश है लॉरेंस बिश्नोई की, और उन्नीस सौ अंठानवे में एक, एक फिल्म आती है हम साथ साथ हैं, जिसकी शूटिंग होती है जोधपुर में, और वहीं के आसपास गांव का हमारा लॉरेंस बिश्नोई। ठीक है, लॉरेंस बिश्नोई बचपन में 1998 में वो मात्र पांच साल कुछ पांच साल कुछ महीने का था, और अचानक से उसको अपने गांव में पता चलता है कि सलमान खान जो है वो पास के गांव जोधपुर में आए हैं अपनी पूरी क्रू टीम के साथ हम साथ साथ की शूटिंग करने के लिए।
पाँच साल।
बच्चा लॉरेंस बिश्नोई बहुत खुश होता है कि सलमान खान आए हैं, सलमान खान शूटिंग करने आए हैं, हम भी जाएंगे अपने अब्बा, अपने पिताजी के साथ, अपनी माता के साथ देखने के लिए, अपने परिवार वालों के साथ देखने के लिए। और वो खुशी आधी अधूरी रह जाती है कि लॉरेंस बिश्नोई के पिता और उनके पूरे घर वाले बहुत मायूस हो जाते हैं, क्योंकि उसी शूटिंग के दौरान में सलमान खान अपनी जीप लेकर के निकलते हैं और एक काले हिरन को मार गिराते हैं, क्योंकि उनको खुशियां मनानी होती हैं, क्योंकि उनको शराब पीना होता है तो हिरन के गोश्त के साथ पीना होता है।
अच्छा।
और वहां से एक बच्चे के दिमाग में ये बात आती है, 1730 की कहानी जो नाना नानी ने सुनाया, फिर 1996 की कहानी जो माता पिता ने सुनाया, और फिर उन्नीस सौ अंठानवे की कहानी जो लॉरेंस बिश्नोई ने बचपन में अपनी आंख से खुद ही देख लिया कि ये लोग, और खास करके एक खास मजहब वाले लोग, अपने त्योहार, अपनी खुशी, अपना जलसा, अपना जुलूस, अपनी मजलिस, अपनी अपनी तकरीर, हर चीज के बाद अपनी खुशी को पूरा करने के लिए किसी ना किसी जानवर को काट ही देते हैं, मार ही देते हैं। मुझे अब एक बात बताएं शोएब कि एक तरफ बहराइच में रामगोपाल शर्मा मिश्रा की मौत इसलिए की जाती है क्योंकि वो एक हरा झंडा उतार करके भगवा झंडा लहराता है और मुसलमान उसकी छाती में 35 गोलियां दागते हैं, उसके नेल्स को प्लास से उखाड़ते हैं, उसके नाक के अंदर वायर, नंगी वायर डाल करके करंट डाल देते हैं। तो एक हरे झंडे के लिए इतनी सख्त सजा दी जा सकती है, तो क्या काला हिरन जिसको पूजता है बिश्नोई समाज, क्या उसके लिए उसका गुस्सा वाजिब नहीं है? उसके लिए भी गुस्सा वाजिब है।
अच्छा।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें नाज़िया खान जी ने न सिर्फ लॉरेंस बिश्नोई की बात की बल्कि हमें बिश्नोई समाज के बारे में भी बहुत सारी जानकारी दी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपसे लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।